एक ऐसे महान वैज्ञानिक थे। जब वे मात्र दो वर्ष के थे। तब गुरुदेव रविंद्रनाथ ठाकुर ने भविश्यवानी की थी कि यह बालक बड़ा होकर बहुत यशश्वी बनेगा। और उस बालक ने उनकी भविश्यवानी अपने कर्मों से सच साबित कर डाल क्या आप जानते हैं वे कौन थे। वे थे हमारे महान वैज्ञानिक डाक्टर विक्रम सारा भाई। डाक्टर विक्रम सारा भाई का जन्म 12 अगस्त सन 1912 को एहमदाबाग्द हुआ था। उनका परिवार एक प्रतिष्ठित उद्योगपती परिवार था। पिता का नाम अं प्रति भावान विक्रम सारा भाई के बच्पन का ये प्रसंग उनके सफलता हासिल करने के बुलंद इरादे को दर्शाता है। जब वह पांच-छे साल के थे तो अपने परिवार के साथ शिमला गए। शिमला में उनके पिताश्री अंबालाल के नाम धेरो चिठ्थियां आती थी। या देखकर बालक विक्रम के मन में भी इच्छा हुई कि उनके नाम भी खूब सारे पत्र आएं। इसलिए कई लिफाफों पर अपना नाम तथा पता लिखा और डाग घर में डाल दिये। फिर क्या था? उनके नाम पर धेरो चिठ्थि आने लगी। पिता ने मन में बालक विक्रम के इस काम के पीछे के उद्धेश्य को जानने की इच्छा हुई। असलियत मालूम होने पर उन्हें हसी आई। लेकिन सफलता पाने की इच्छा जानकर अच्छा भी लगा। जब वह आठ साल के थे तो साइकल पर विभिन कलाबाजियां करते और लोग की परिक्षा सन 1934 में पास की। सन 1934 से 37 में गुजरात कॉलेज एहमदाबाद से इंटर की पढ़ाई की। सन 1937 में इंग्लैंड चले गए। सन 1940 में केंब्रिज से गणित्व भौतिकी में बीसी की परिक्षा में सफलता प्राप्त की। तद पस्चात द्वितिय विश्वय युद्ध के शुरू होते ही विक्रम चाराभाई भारत लोटाए। भारत में उन्होंने सर सीवी रामन तठा डाक्टर हूमी भाबा का सानिध्य मिला। वहां रास्ट्रिय स्वतंत्रता आंदोलन से बड़े प्रभावित हुए। सन 1942 में वह म्रुणालीनी स्वामिनाथन के साथ विवास सूत्र में बंध है। उन्होंने अंतरिक्ष की गहराईयों से आने वाले रहस्यमाई कौस्पिक किरणों पर अनुसंधान करके कैम्ब्रिज विश्व विद्यालाई से सन 1947 में पीचडी की उपाधी हासिल की। ब्रह्मांड तथा सौर मंडल के कई जटिल प पोटियां सरवाधिक उपयुक्त व अनुकूल होगी। इसलिए भारत सरकार ने गुलमर्ग में वैगनानिक उपकरणों से लैस एक प्रयोकशाला स्तापित की। डाक्टर विक्रम साराभाई के नीजी प्रयासों से सन 1947 में भौतिक अनुसंधान प्रयोकशाला एहमदाबा साद में ही टेक्स्टाइल इंडस्ट्री रिसर्च एसोशेशन की आधार शिला रखी। भौतिक अनुसंधान प्रयोकशाला डाक्टर विक्रम साराभाई परमाणु शक्ति, अंत्रिक्ष्वी की रण, सूर्य, ग्रैह, तारा, प्लाजम भौतिकी और खगोल पर वह कार्य क करते रहे। सन 1961 में वे परमाणु उर्जा आयोक के सदस्य बनाये गए। डाक्टर भाभा की मृत्यू के पस्चात परमाणु उर्जा संस्तानों का भार युवा वैज्ञानिक डाक्टर विक्रम सारा भाई के कंधों पर ही आ गया। उन्होंने भारती अनुसंधान केंद् हन किया। डाक्टर विक्रम सारा भाई इसके पहले अध्यक्ष बने। यह उनकी अगवाई एवं अथक परिश्रम का ही परिणाम है कि भारत ने दूर संचार, दूर दर्शन वह मौसम विज्ञान के लिए प्रक्षेपित अनेक उपग्रह अंतरिक्ष में सफलता पुर्व कारे कर रहे हैं। नवाज आ गया। निश्रस्रीकरण से संबंधि कई महत्वपूर्ण आंतर राष्ट्रिय संस्ताओं में भी भारत के प्रतिनी धी रहे। सारा भाई सन 1970 में विएना शान्ती अंतराष्ट्रिय अनुमंच के चौदवी परिशत के प्रमुक बने। सन 1971 में संयक्त राष्ट्र संग परिशत के उपाध्यक्ष वबाद में विज्ञान विभाग के अध्यक्ष बनाए गए। वह केवल उच्चकोटी के वैज्ञानिक ही नहीं थे। बलकि व्यस्तताओं के बावजूद कला, शिक्षा वह समाज के लिए परियाप्त समय निकाल लेते थे। उनके ही प्रयासों से एहमदाबाद में लोक विज्ञान केंद्र एवं नहरो विकास संस्तान की स्थापना हुई। यहाँ वह जन सामान्य की विज्ञान के प्रती रूची जागरित करने के लिए कार्य करते रहे। वह 21 दिसंबर सन 1971 की काली तारीक थी। दाक्टर विक्रम सारा भाई को त्रिविंद्रम के लांचिंग स्टेशन थुम्बा में कार्य निरिक्षक के लिए भेजा गया था। वहाँ एक होटल में ठैरे हुए थे। यही रिदय की गती रुकने से उनकी मृत्य हो गई। उनके निधन से विज्ञान में नीत नए आ पायामों को जोडने वाला एक जीवन चक्र सदा के लिए रुक गया। ऐसी महान प्रतिभा को शत शत नमन।